हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका तो horror beats के एक हैरान कर देने वाले एपिसोड में। दोस्तों, आज मैं आपको मेरे साथ घटी एक अजीब घटना के बारे में बताना चाहता हूँ। दोस्तों, आज से एक साल पहले की बात है, गर्मी का समय था। अब मुझे मंथ तो याद नहीं है, लेकिन हाँ दो तीन बजे का टाइम हो रहा था और उस दिन गर्मी बहुत थी, इसलिए मैं हाथ मुंह धोने वॉशरूम गया था। और मैं हाथ मुंह धो के जैसे कि अपने रूम के पास आया, मैंने मेरी मॉम को मेरे सामने से जाते हुए देखा और मैंने ऐसे ही पूछ लिया कि मॉम आज रात के डिनर में क्या बनेगा। मम्मी ने कोई रिप्लाई नहीं किया। मैंने सोचा हो सकता है उन्होंने ना सुना हो। और फिर मैं अपने रूम में आया और मैंने देखा कि मेरी मॉम तो मेरे सामने बैठी हैं। मैं डर गया। मैंने कहा मॉम आप तो अभी बाहर गई थी। मॉम ने कहा मैं बाहर नहीं गई थी, मैं आधे घंटे से यहीं बैठी हूँ। मैं ये सुन के बहुत ज़्यादा ही डर गया। दोस्तों, ये घटना जो मेरे साथ घटी है, हो सकता है आपको ये लग रहा हो कि ये मेरा कोई भ्रम था। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दो दिन पहले मुझे भी यही लग रहा था। फिर कल मुझे एक स्टोरी पता चली जो मेरी स्टोरी से रिलेट करती थी और मैं समझ गया जो मेरे साथ एक साल पहले हुआ था वो मेरा कोई भ्रम नहीं था। दोस्तों, क्या होता है, कपल होते हैं, वो घूमने दूसरे शहर में गए होते हैं, वहां उन्होंने एक होटल लिया होता है और दिन भर घूमने के बाद वो थक जाते हैं और फिर वो उस होटल में आ जाते हैं। होटल में आकर उन्होंने सोचा चलो कोई मूवी देखी जाए टीवी में। कुछ देर टीवी देखने के बाद हस्बैंड ने कहा मुझे प्यास लग रही है, क्या तुम एक गिलास पानी ले आओगी? और वाइफ चली गई पानी लाने और हस्बैंड ने मूवी पॉज करी और अपना मोबाइल चलाने लगा। 20 से 30 सेकंड के बाद उसकी वाइफ मेन डोर से बाहर चली गई उसके सामने से। और शाम के सात आठ बजे का टाइम था, इसलिए उसने सोचा हो सकता है कुछ लेने गई हो, और वो इग्नोर करके अपना मोबाइल चलाने लगा। और एक मिनट बाद जब उसकी वाइफ पानी लेके बाहर आई तो वो हैरान हो गया और अपनी वाइफ से कहा कि तुम तो अभी बाहर गई थी। वाइफ ने उसे मना करते हुए कहा कि नहीं, मैं बाहर नहीं गई थी, मैं तो तुम्हारे लिए पानी लेने गई थी। ये सुन के वो बहुत ज़्यादा ही हैरान हो जाता है। तो दोस्तों, ये तो आपको पता चल गया होगा कि जो मेरे साथ हुआ वो मेरा भ्रम नहीं था। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना, मेरे ऐसे वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबा देना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा।